फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन राइटर और फिल्म डायरेक्टर Satyajit Ray की एक शॉर्ट स्टोरी के बारे में, जिसका नाम है the scarecrow. Friends, scarecrow क्या होता है तो हम खेतों में क्या करते हैं, एक पुतला बनाकर टांग देते हैं या फिक्स कर देते हैं ज़मीन में खूंटी के सहारे, जिससे क्या होता है कि जो पक्षी हमारे खेतों में आकर के हमारे फसलों को नुकसान पहुंचाते, वो डर कर वहाँ नहीं आते हैं, इसीलिए उसे Scarecrow कहा जाता है। अब फ्रेंड्स, यहाँ ये कहानी जो है ये एक हॉरर स्टोरी है, यानी हिंदी में अगर हम नॉर्मली कहें तो एक डरावनी कहानी, एक भूतिया कहानी है। और इस बात के लिए Satyajit Ray काफ़ी फेमस भी रहे हैं, उन्होंने और भी काफ़ी सारी हॉरर स्टोरीज़ लिखी हैं, जिनमें सबसे फेमस एक है, उसका नाम है फ्रिट्ज। तो फ्रेंड्स, आगे इस कहानी के बारे में अगर बात करें तो इस कहानी में जो मेन चीज़ है, जो मेन कैरेक्टर तो नहीं कह सकती मैं, लेकिन जो मेन ऑब्जेक्ट वो एक Scarecrow है, जो कि अचानक से उसमें लाइफ आ जाती है और वो हमारे स्टोरी के जो मेन कैरेक्टर हैं उससे एक बात करता है और उसके सामने एक छोटी सी घटना का जिक्र करता है। अब कितना स्केरी लगेगा अगर एक Scarecrow लाइफ में आ जाए, हिलने डुलने लगे। तो ये कहानी उसी पर बेस्ड है, हम आगे अच्छे से पढ़कर इसे समझेंगे। साथ ही अगर बात करें Satyajit Ray की तो वो एक Indian film director, writer, illustrator और म्यूज़िक कंपोज़र थे। उनका जन्म हुआ था सेकेंड मई 1921 में और उनकी डेथ हुई थी ट्वेंटी थर्ड अप्रैल 1992 में। साथ ही उन्हें बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले हैं, जैसे दादा साहब फाल्के अवार्ड, भारत रत्न, पद्म भूषण, इस तरह के। और उनकी फेमस वर्क्स में Jakhan Choto Chilam, my years with Apu, our films their films, इस तरह की जो वर्क्स हैं वो शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़कर इस स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। इस स्टोरी की शुरुआत होती है एक राइटर से जिसका नाम है मृगांको शेखर मुखोपाध्याय। अब ये जो राइटर है ये बहुत ही फेमस राइटर हैं, कोलकाता में रहते हैं। और ये क्या कर रहे हैं, ये गाड़ी से एक यात्रा कर रहे हैं और दुर्गापुर जाने वाले हैं। लेकिन रास्ते में क्या होता है, इनकी गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हो जाता है और ये एक खेत के बगल में इनकी गाड़ी रुक जाती है। अब ये खेत जो है ये एक पैडी फील्ड है, या सिंपली कहूँ तो एक चावल का, धान का खेत है। यहाँ पर इनकी गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। तो इनकी गाड़ी का जो ड्राइवर है सुधीर, वो कहता है कि वो पेट्रोल लेकर आता है। पास में ही एक शहर है पानगढ़, तो उनका ड्राइवर जो है सुधीर, वो पेट्रोल लाने पानगढ़ चला जाता है। और ये जो मृगांको बाबू हैं ये वहीं पर गाड़ी में बैठे रहते हैं और खेत की तरफ देख रहे होते हैं।
अब आगे जो राइटर हैं वो बताते हैं कि ये जनवरी का मौसम है, जनवरी ख़त्म होने वाला है और काफ़ी ठंड है। मृगांको बाबू जो हैं ये गाड़ी में बैठे बैठे बोर हो जाते हैं तो गाड़ी से बाहर आते हैं और एक सिगरेट जलाते हैं और अपने आसपास के एरिया को देखते हैं। बिल्कुल खाली है, पूरा मैदान खाली है, खेत खाली हैं और दूर दूर तक कहीं कोई नहीं है। थोड़ी दूर पर एक झोपड़ी दिखाई देती है उन्हें, एक इमली के पेड़ के नीचे, लेकिन उसे देखकर ही लगता है कि वहाँ कोई नहीं रहता, वो झोपड़ी भी जो है वो खाली है। और जो वेस्टर्न साइड है, यानी जो पश्चिमी तरफ है, वहाँ पर एक पॉन्ड है, चालीस फीट दूर है, ये रोड से थोड़ी दूरी पर एक पॉन्ड है। अब वहाँ भी दो छोटे छोटे हट्स हैं, झोपड़ियाँ हैं, लेकिन उनमें भी ऐसा लगता है मानो कोई नहीं रहता। यानी जो मृगांको बाबू हैं वो बिल्कुल अकेले हैं, दूर दूर तक कोई नहीं है और थोड़ा अब ये जो सिचुएशन है डरावना लग रहा है। अब ये जो मृगांको बाबू हैं इनकी नज़र जाती है एक Scarecrow पर जो कि खेत के बीचों बीच खड़ा है। और ये मृगांको बाबू जो हैं उस Scarecrow ने जो शर्ट पहना है उसे देखकर उन्हें लगता है कि उन्होंने ये शर्ट पहले कहीं देखी है, लेकिन उन्हें याद नहीं आ रहा। वो बार बार उस शर्ट को देख रहे हैं लेकिन वो याद नहीं कर पा रहे कि उन्होंने कहाँ देखी है। तो अंत में वो ये एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ कहीं देखी होगी, ऐसी शर्ट्स तो बहुत होती हैं, क्या पता मैंने देखी या ना देखी। इस तरह से वो उसे इग्नोर कर देते हैं और चुपचाप अपना सिगरेट फूंकने लगते हैं। अब क्या होता है, धीरे धीरे सूरज डूब जाती है और अंधेरा हो जाता है। और अब ये जो मृगांको बाबू हैं इन्हें लग रहा है कि ये जो Scarecrow है ये इनकी तरफ घूर रहा है। अब ये तो पॉसिबल नहीं है कि Scarecrow घूरे, एक नॉन लिविंग थिंग है तो वो घूर कैसे सकता है, लेकिन मृगांको बाबू को ये लग रहा है तो वो क्या करते हैं, वो Scarecrow की तरफ देखते हैं और वो उसे घूरने लगते हैं। अब थोड़ा समय बीतता है तो मृगांको बाबू का ध्यान जाता है कि ये जो Scarecrow है ये थोड़ा बदल गया है, जैसा मैंने शुरू में देखा था ये वैसा अब नहीं लग रहा। इसके जो आर्म्स हैं, जो इसकी बाहें हैं, ये अब थोड़ी कम स्टिफ हैं, कम कड़ी हैं, थोड़ी ढीली पड़ चुकी हैं और ये भी थोड़ा झुक कर खड़ा है। ऐसा लग रहा है मानो अब ये Scarecrow नहीं है, ये कोई इंसान है, एक असली ज़िंदा इंसान। और डर के मारे तो उनकी चीख तब निकल जाती है जब वो Scarecrow क्या करता है, आगे बढ़ना शुरू कर देता है, चलने लगता है एक इंसान की तरह और उनके पास पहुंच जाता है। अब जब वो उनके पास पहुंचता है तो थोड़ा लंगड़ा लंगड़ा कर ये Scarecrow चल रहा है और वो अपना सिर उठाता है। ये सिर किसका है? तो एक आदमी का है।
उस आदमी ने वही शर्ट पहनी थी जिसे तब से मृगांको बाबू देख रहे हैं और साथ ही उसने एक गंदी सी धोती पहनी हुई थी। अब ये जो अजीब सा फिगर है, ये अजीब सा जो Scarecrow जैसा आदमी है, ये मृगांको बाबू के पास आता है और उन्हें बाबू कहकर पुकारता है। और जैसे ही वो ये कहता है, तुरंत ही मृगांको बाबू उस आदमी को भी पहचान जाते हैं और उसकी आवाज़ को भी पहचान जाते हैं, क्योंकि वो आवाज़ और किसी की नहीं, उनके एक नौकर की थी जिसका नाम था अभिराम। और उन्होंने उस नौकर को अपने घर से चोरी के इल्ज़ाम में बाहर निकाल दिया था। उन्होंने कहा था कि अभिराम जो है, उसने उनके शादी में मिली एक वेडिंग गिफ्ट थी, एक गोल्ड वॉच, उसे चुराया है। पहले तो ये अभिराम जो था, उसने कहा कि नहीं, मैंने चोरी नहीं की है, लेकिन इस मृगांको बाबू के फादर ने, उनके पिता ने क्या किया, एक ज्योतिषी टाइप के आदमी को बुलाया, एक एस्ट्रोलॉजर को बुलाया या विच डॉक्टर यहाँ पर कहा है, उसे बुलाया, जिसने क्या किया, थोड़ा जादू किया और उसने जादू से एक बोतल को घुमाया और वो बोतल आकर के अभिराम पे रुका। और इसलिए सबने ये मान लिया कि हाँ, ये जो घड़ी चोरी हुई है, ये अभिराम ने ही चुराई है। अब ये जो अभिराम है, ये मृगांको बाबू को बताता है कि जब आपने मुझे अपने घर से निकाल दिया तो मैं बहुत उदास था, मेरी हालात भी बिगड़ गई, मैं समझाना चाहता था, सबको बताना चाहता था कि मैं इनोसेंट हूँ, मैंने घड़ी नहीं चुराई, लेकिन किसी ने मेरी बात नहीं सुनी और मैं बेचारा अंत में मर गया। अब ये जो अभिराम है या अभिराम का जो भूत है, ये आकर मृगांको बाबू से कहता है कि बाबू आप अपने घर जाइए और वहाँ जो अलमारी है उसके नीचे देखिए, आपकी अलमारी के नीचे आपकी वो घड़ी आज भी रखी हुई है। और इतना कहने के बाद ये जो अभिराम की आत्मा, ये जो अभिराम का भूत है, ये मृगांको बाबू की आंखों के सामने ही गायब हो जाता है। अब ये जो मृगांको बाबू हैं, ये जल्दी से अपने घर पहुंचते हैं और उस अलमारी के नीचे ढूंढते हैं तो उन्हें सचमुच वो घड़ी मिलती है। और वो ये देख करके शॉक्ड रह जाते हैं कि उन्होंने एक इनोसेंट नौकर को जानबूझकर अपने घर से निकाल दिया, जबकि उसकी कोई गलती नहीं थी। और वो साथ ही ये डिसाइड करते हैं कि आज के बाद अगर कोई भी सामान खोएगा तो वो इसके लिए कोई ज्योतिषी या कोई विच डॉक्टर नहीं बुलाएंगे और ना ही कभी किसी पर एक झूठा आरोप लगाएंगे। और यहीं पर फ्रेंड्स ये स्टोरी ख़त्म होती है। स्टोरी ज़रूर ही एक हॉरर स्टोरी है, लेकिन ये हमें यही बताती है कि बिना सोचे समझे हमें दूसरों पर इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए और ये जो ज्योतिषी वगैरह हैं इनके चक्कर में नहीं फंसना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये थी Satyajit Ray की स्टोरी The Scarecrow. आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।